इसलाम आलेकुम दूस्तू आज की वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे एशिया के फूपसूरत तरीन महलात की सीर पर यह महलात ना सिर्फ आपनी पूपसूरत तिबल के अपनी तारीह या हम्यत की युजह से भे मिशूर हैं। यह महलात ना सिर्फ आपनी पूपसूरत तिबल का अपनी तारीह ही अहमी तकीव जैसे भी मिशूर हैं। जहां हर गोशा एकनी खानी सनाता है। हमारा पेला पड़ावे हिंदोस्तान एक कदीमावर खूपसूरत मिल्क जहां के काहिकार खड़ा है जो सदियों से लोगों को अपनी तरफ कींचता है जिसे दुनियाता जमहल के नाम से जानती है। ये अमारता अपनी खूपसूरती और अजमत के लिए मशूर है। मगल शेहनशाह शाह जहान ने अपनी महबूबू बीबी मिम्ताज महल की याद में यहे शाही मकबर हता में करवाया था। यह मकबर हम हुबत की आएकलाजवाल दास्तान है जो आजब हिजनन्दा। हमारा अगला पड़ाओ है चीन जहां हम देखेंगे ममनुवा शेहर की शान वशोकत। ये शेहर पांच सदियों तक चीनी शेहनशाहों का घर रहा और आज ये दुनिया का सबसे बड़ा और महफूज महल है। अब हम आते हैं थाईलेंड जहां हमें ग्रेंड पैलिस अपनी शान वशोकत से मुतासिर करने के लिए तयार है। ये महल सदियों से थाई बादशाहों का घर रहा है और आज भी यहां शाही तक्रीबात मनाकद होती है। हमारे सफर का आखरी पड़ाओ है जनूबी कोरिया जहां हम देखेंगे ग्यूविंग बोक गंग पैलस की तारीखी खुबसूरती। ये महल कोरिया के ये जौसून खानदान का घर रहा है और आज ये एक तारीखी अजायब घर है। तो दोस्तों ये थे इश्या के कुछ खुबसूरत ततरीन महलात इन महलात की खुबसूरत या और तारीख या हमीत ने हमें माजी की यादों दो मेले जाकर हैरान कर दिया। हर महला पनी खानी अपना हिसन और अपना जादू रखता है। अनकी तामीरात में छपी हुई खानिया और फनुवन लतीफा की जलकियें वाकए दिल को छोलेने वाली हैं। अमीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। हमने कोशिश की है कि आपको अनमहलात की सीर करवासकें और रा की खूबसूरती को आप ते कप पहुँचा सकें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तवा से लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शियर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपकी हमायत हमारे लिए बहुत हम है और हमें मजीद ऐसी वीडियो बनाने की तर घैब देती है।